हेलो गाईज हेलो कैसे बच्चे को रिलीव किया जाता है M.I.S. पॉर्टल के थुरू जानते हैं हम सबसे पहले गूगल पर जाना है गूगल पर सबसे पहले हमें M.I.S. पॉर्टल पर क्लिक करना है M.I.S. पॉर्टल पर हमारी यह लोगिन पेज पर क्लिक किया है मैंने अभी उस स्कूल का कोड डालना हमें पासवर्ड आईडी सब ओके गाईज यह मैंने डाल दिया इधर M.I.S. लिखा हमारे पास यहां पर इसको क्लिक करना है first of all then click on the student admission after then click on relieve the student जिस भी बच्चे को हमने relieve करना है उस बच्चे का हमें SRA number डालना होगा ओके यह मैंने SRA number डाल दिया है उस बच्चे की class select करनी है जिस भी class में वो बच्चा है जैसे इध लास में यह बच्चा उसके बाद जिस भी session में अभी पढ़ रहा था relieve करना है इस session में select कर लिया मैंने get information पर क्लिक करना है इसके बाद हमें reason बताना है कि क्यों हम relieve कर रहे हैं क्या reason है ओके जैसे अभी next higher class में हो चुक है बच्चा तो इसलिए हमें यहां से completed highest class in school पर क्लिक किया मैंने इस बच्चे की detail आ चुक है हमारे पास मैंने select किया और proceeds पर क्लिक किया है आफर देन confirm कर दिया मैंने इसको येस बच्चे का हमने पहले कि ऐसारे नंबर डाला था वो अब दुबारा से हमें feel करना है यहां पर येस मैंने डाल दिया इदर get information पर अगें क्लिक किया है ये इस बच्चे का आ चुक है हमारे पास eight class में है मैंने इसको select किया भी और इस बच्चे का अब हमें admission नंबर डालना होगा यहां पर ओके कंफर्म कर दिया मैंने जर्नेट slc ये आ चुक है हमारे पास डाउनलोड के लिए डाउनलोड पर ख्लिक करने के बाद हमारे पास इस बच्चे का slc डाउनलोड हो गया thank you guys